जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के लिए आज इटली पहुंचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। अर्थव्यवस्था, स्वास्थ्य और क्लाइमेट चेंज पर करेंगे चर्चा। सी एम योगी ने विपक्ष पर किया वार, कहा चुनाव आते ही बदल रहे सबके सुर। ललितपुर पहुंची प्रियंका गांधी, लखनऊ स्टेशन पर कुलियों से की मिलकर जाना हाल, मदद का दिलाया भरोसा। फेसबुक का बदला नाम, रीब्रांडिंग के बाद कहलाएगा मेटा, मार्क जुकरबर्ग ने किया ऐलान। नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में, आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। मोदी सरनेम मामले में कांग्रेस नेता राहुल गांधी की आज यानी शुक्रवार को सूरत कोर्ट में पेशी होनी है। अप्रैल दो हज़ार उन्नीस में की गई विवादित टिप्पणी पर महा मानहानि मामले में मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट ए एन दवे ने उन्हें तलब किया है। इससे पहले आपको बता दें, राहुल गांधी चौबीस जून को कोर्ट में पेश हुए थे। इस दौरान दो गवाहों के बयान दर्ज किए गए थे। इससे पहले इस मामले में अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस में हुई सुनवाई के दौरान राहुल गांधी ने अदालत में अपना जुर्म स्वीकार करने से इनकार कर दिया था। राहुल गांधी के वकील किरीट पानवाला का कहना है कि वो दोपहर तीन बजे से शाम छह बजे तक कोर्ट में पेश हो सकते हैं। तो आपको बता दें, मोदी सरनेम से जुड़ा पूरा मामला है जिसको लेकर आज सूरत कोर्ट में पेश हो सकते हैं राहुल गांधी। हालांकि इससे पहले भी वो कोर्ट में जून के महीने में पेश हुए थे, जब दोनों गवाहों का जवाब दर्ज किया गया था। ऐसे में मानहानि मामले में कोर्ट ने आज एक बार फिर से राहुल गांधी को तलब किया है। दिल्ली एन सी आर में पराली समेत अन्य तत्व लगातार हवा की गुणवत्ता को बिगाड़ रहे हैं। बीते चौबीस घंटे में दिल्ली की हवा में छत्तीस अंकों की बढ़ोतरी के साथ औसत वायु गुणवत्ता सूचकांक दो सौ से ज्यादा दर्ज किया गया है। इससे एक दिन पहले ये दो सौ बत्तीस दर्ज किया गया था। वहीं एन सी आर में गुरुग्राम को छोड़कर सभी शहरों की हवा भी खराब श्रेणी के उच्चतम स्तर में दर्ज की गई है। अगले चौबीस घंटे में हवा के स्तर बिगड़कर बहुत खराब श्रेणी में दर्ज की जा सकती है। तो दिल्ली की हवा एक बार फिर से खराब होनी शुरू हो चुकी है। आपको बता दें, आसपास के पड़ोसी राज्यों में पराली जलने के मामले भी लगातार बढ़ रहे हैं, जिसके बाद लगातार हवा का स्तर जो है वो बिगड़ता जा रहा है। आज और ज्यादा हवा के हालात खराब हो चुके हैं।
भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास का कार्यकाल तीन साल के लिए बढ़ा दिया गया है। दस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को उनका कार्यकाल समाप्त हो रहा था, लेकिन कैबिनेट नियुक्ति समिति ने शक्तिकांत दास को अगले तीन साल की अवधि के लिए फिर से आर बी आई के गवर्नर बने रहने पर मोहर लगा दी है। दस दिसंबर को वो छब्बीसवें गवर्नर नियुक्त होंगे। शक्तिकांत दास ने दस दिसंबर दो हज़ार अठारह को रिजर्व बैंक के गवर्नर का पदभार संभाला था। वो आर बी आई के पच्चीसवें गवर्नर बने। शक्तिकांत दास पूर्व वित्त सचिव और वित्त आयोग के सदस्य भी रह चुके हैं। दो हज़ार अठारह में वो उर्जित पटेल की जगह उन्होंने ली थी और ऐसे में उर्जित पटेल सितंबर दो हज़ार सोलह में आर बी आई के चौबीसवें गवर्नर नियुक्त किए गए थे, लेकिन अपने कार्यकाल पूरा होने से पहले ही निजी कारणों का हवाला देते हुए अचानक आर बी आई गवर्नर पद से इस्तीफा उन्होंने दे दिया था, जिसके बाद शक्तिकांत दास को चुना गया था और ऐसे में अब आर बी आई के गवर्नर शक्तिकांत दास का कार्यकाल सरकार ने बढ़ा दिया है। तीन साल तक का ये कार्यकाल बढ़ाया है। दिसंबर दो हज़ार चौबीस तक अब पद पर रहेंगे आर बी आई के गवर्नर। यू पी चुनाव के लिए बड़े से लेकर छोटे सभी दल रोज नए समीकरण बना रहे हैं। सुभाषपा के सपा के साथ जाने के बाद ए I am I am प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने कहा है कि मैं पहले भी ऐसी परिस्थितियों से गुजर चुका हूं। उन्होंने अपनी पार्टी का निर्णय लिया और हमसे गठबंधन तोड़ लिया, लेकिन हम चुनाव लड़ेंगे। हम शिवपाल सिंह यादव और चंद्रशेखर से बात कर रहे हैं। तो ओवैसी ने राजभर के अखिलेश के साथ जाने पर यह हमला बोला है। कहा, मैं ऐसी परिस्थिति से गुजर रहा हूं। ओवैसी ने कहा है विधानसभा चुनाव अब बेहद नजदीक है। ऐसे में ओवैसी भी अब यू पी में पहली बार चुनाव लड़ने के लिए चुनावी मैदान में उतर चुके हैं, जिसके बाद से ही लगातार बयानबाजी शुरू हो चुकी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संसदीय क्षेत्र में भव्य रैली के बाद अब कांग्रेस से सी एम योगी आदित्यनाथ के गढ़ गोरखपुर में इकतीस अक्टूबर को रैली करने जा रही हैं प्रियंका गांधी। गुरुवार को कांग्रेस की राष्ट्रीय महासचिव और uttar pradesh की प्रभारी प्रियंका गांधी वाड्रा लखनऊ पहुंची और पार्टी कार्यालय पर कुछ संगठन के लोगों से मुलाकात भी की। आपको बता दें कि बातचीत में प्रियंका गांधी ने कहा कि आशा है गोरखपुर की रैली भी अच्छी रहेगी। उन्होंने कहा कि पूरे uttar pradesh में रैली करनी है और इस दौरान प्रियंका बी जे पी पर हमलावर भी नजर आए। तो आपको बता दें प्रियंका गांधी ने बी जे पी को घेरा है एक बार फिर से और कोरोना काल में कांग्रेस ने काम किए, ये प्रियंका गांधी की तरफ से कहा गया है। और ऐसे में एक बार फिर आपको बता दें कुछ दिन पहले ही प्रियंका गांधी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संसदीय क्षेत्र वाराणसी में एक रैली की थी, जिसके बाद अब गोरखपुर में भी वो एक बड़ी रैली करने जा रही हैं। इकतीस अक्टूबर को ये रैली होनी है, जिसको लेकर तैयारियां भी काफी जोरों से चल रही हैं। ऐसे में प्रियंका गांधी पूरी तरह से एक्टिव हो चुकी हैं और कांग्रेस, जहां हर कोई मान रहा था कि uttar pradesh में चुनावी मैदान में कांग्रेस कहीं नजर नहीं आ रही, लेकिन कांग्रेस उसी तरह से अब और उभर कर सामने आई है और लगातार प्रियंका गांधी यूपी के जिलों का दौरा कर रही हैं। आज भी बता दें वो ललितपुर पहुंची थी, वहां पर उन्होंने पीड़ित किसानों के परिजनों से मुलाकात की थी, मृतक किसानों के परिजनों से मुलाकात की थी और एक बार फिर अब वो इकतीस अक्टूबर को गोरखपुर में रैली करने जा रही हैं। चलिए ज्यादा जानकारी के साथ गोरखपुर से हमारे संवाददाता मृत्युंजय पांडे हमारे साथ जुड़ चुके हैं। मृत्युंजय, प्रियंका गांधी गोरखपुर में एक बड़ी रैली करने जा रही है, क्या कुछ अपडेट है, किस तरह की तैयारियां गोरखपुर में की जा रही हैं?
কোথায়?
मृत्युंजय, मेरी आवाज आपको मिल रही है?
ওই।
चलिए, शायद संपर्क नहीं हो पा रहा है मृत्युंजय से, दोबारा से संपर्क करने की कोशिश करेंगे। तो ऐसे में प्रियंका गांधी पूरी तरह से एक्टिव हो चुकी हैं, बीजेपी सरकार पर हमलावर होती हुई नजर आ रही है। उन्होंने कहा कि कोरोना काल में कांग्रेस ने ही काम किया, बीजेपी ने कोई काम नहीं किया। और साथ ही आपको ये भी बता दें कि अब वाराणसी में रैली करने के बाद प्रियंका गांधी एक बार फिर अब गोरखपुर में भी रैली करने जा रही हैं। तो प्रियंका गांधी वाड्रा पूरी तरह से uttar pradesh में एक्टिव हो चुकी हैं, लगातार कई जिलों का दौरा कर रही हैं। आज भी उनका दौरा ललितपुर में रहा और ऐसे में अब लगातार कांग्रेस की तरफ से प्रतिज्ञा यात्रा भी निकाली जा रही है और आज एक बार फिर से प्रियंका गांधी कई जिलों का दौरे पर तो हैं ही, इसके बाद इकतीस अक्टूबर को वो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के संसदीय क्षेत्र गोरखपुर में रैली करेंगी। यूपी में एक बार फिर से पेट्रोल डीजल के दाम में बढ़ोतरी हुई है। यूपी में पेट्रोल के दाम तिरालीस पैसे प्रति लीटर बढ़ रहे हैं, तो वहीं डीजल के दाम चौवालीस पैसे प्रति लीटर का इजाफा हुआ है। यूपी में पेट्रोल की कीमत अब एक सौ पाँच दशमलव सात शून्य रुपये प्रति लीटर हो गई है, वहीं डीजल की कीमत संतानवे दशमलव पाँच शून्य रुपये प्रति लीटर से बढ़कर संतानवे दशमलव नौ चार रुपये प्रति लीटर पर पहुंच चुकी है। ऐसे में पेट्रोल डीजल के लगातार बढ़ते दाम से आम आदमी काफी परेशान है। आम आदमी पर महंगाई की जबरदस्त मार पड़ रही है। तो लगातार पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ रहे हैं, जिसकी वजह से जनता परेशान है, बेहाल है। यूपी में भी अब पेट्रोल एक सौ पाँच रुपए प्रति लीटर के पार पहुंच चुका है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने पांच दिवसीय दौरे पर इटली पहुंचे, जहां वो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में भाग लेंगे। इस सम्मेलन में पीएम जी ट्वेंटी के नेताओं के साथ महामारी, विकास और जलवायु परिवर्तन समेत कई मुद्दों पर चर्चा करेंगे। आपको बता दें कि पीएम मोदी तीस से इकतीस अक्टूबर तक रोम में ही रहेंगे। वहां होने वाले सोलहवें जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में हिस्सा लेंगे। इसके साथ ही इटली के प्रधानमंत्री से भी वो मुलाकात करेंगे। तो अपनी पांच दिवसीय विदेश यात्रा के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल रात रवाना हुए थे भारत से, जिसके बाद अब वो इटली पहुंच चुके हैं और ऐसे में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में वो हिस्सा लेंगे, जिसमें कोरोना, अर्थव्यवस्था, विकास, जलवायु जैसे तमाम मुद्दों पर चर्चा होगी। यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सरकारी और निजी कर्मचारियों के लिए एक बड़ा ऐलान कर दिया है। योगी ने प्रदेश के कर्मचारियों को त्योहारी सीजन में तोहफा दिया है। योगी ने दिवाली से पहले सभी कर्मचारियों को अक्टूबर महीने के वेतन का भुगतान करने का निर्देश दिया है। इसके अलावा यूपी सरकार अट्ठाईस लाख कर्मचारियों, पेंशनरों को भी दिवाली से पहले तोहफा देने की तैयारी कर रही है। सरकार कर्मचारियों और पेंशनरों को दिवाली बोनस और महंगाई भत्ता एक साथ दे सकती है। वहीं सी एम योगी ने गुरुवार को निर्देश देते हुए कहा कि दीपावली के मद्देनजर सभी सरकारी, अर्ध सरकारी, संविदा और आउटसोर्सिंग कर्मचारियों के अक्टूबर के महीने के वेतन का भुगतान हर हाल में एक नवंबर तक कर दिया जाएगा। uttar pradesh के मऊ जिले में सुहेलदेव समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर ने एक महापंचायत के जरिए समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव से गठबंधन कर बीजेपी सरकार पर जमकर निशाना साधा। वहीं इसको देखते हुए uttar pradesh के कैबिनेट मंत्री अनिल राजभर ने राजभर पर पलटवार किया। उन्होंने कहा कि हम स्पष्ट करना चाहते हैं कि माफियाओं की ताकत का इस्तेमाल करके समाजवादी पार्टी ने इस रैली को प्रायोजित किया है।
देखिए, एक तो बात हम स्पष्ट करना चाहते हैं कि ये माफियाओं की ताकत का इस्तेमाल कर कर समाजवादी पार्टी ने इस पूरे रैली को प्रायोजित किया। बनारस, चंदौली, भदोही, मिर्जापुर और इधर घाघरा के उस पार से भी मैं देख रहा था, जिन समाजवादी पार्टी के नेताओं को हम लोग पहचानते हैं, कार्यकर्ताओं को पहचानते हैं, वो भी टोपी लगाकर रंग बदलकर तो, और उस मंच से जिस तरह से राजभर समाज को अपमानित किया गया, राजभर समाज को शराबी कहा गया, राजभर समाज को दारूबाज कहा गया, इसका हम घोर निंदा करते हैं।
हरदोई जनपद के संडीला विधानसभा क्षेत्र के काकेमऊ गांव के पास सत्ताईस नवंबर को महाराज सहेलिय सिंह अकरवंशी के जयंती कार्यक्रम को लेकर मैदान का निरीक्षण करने पहुंचे सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर ने बीजेपी पर हमला बोला। उन्होंने कहा, बीजेपी ने जनता को सोलह दूनी आठ पाठ पढ़ाया है। राजभर ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी को देश में सात साल हो चुके हैं और प्रदेश में पूरे पाँच साल का कार्यकाल हो चुका है। यहाँ विकास हुआ है तो बस महंगाई का हुआ है।
भ्रष्टाचार में विकास हुआ है कि श्मशान घाट से लाश गांव में गई है। पचहत्तर साल की आज़ादी में इन्होंने इतना विकास किया है कि श्मशान घाट से लाश गांव गई है, अब तक गांव से लाश श्मशान घाट जाती है। ये इनका विकास है। ये झूठ बोलने में एक नंबर का विकास बोलते हैं। ये भारतीय जनता पार्टी के लोग नारा दिया था समाज को कि हमारी सरकार बना दो, पंद्रह पंद्रह लाख देंगे। झूठ बोलने में विकास है। इन्होंने वादा किया था कि हम हर साल दो करोड़ नौजवानों को रोजगार देंगे। ये झूठ बोलने में एक नंबर है, इनका विकास है। इन्होंने कहा था महंगाई कम करेंगे, ये इसमें उनका विकास है। इन्होंने वादा किया था हमारे देश के प्रधानमंत्री जी कि सौगंध मुझे इस मिट्टी की, देश नहीं बिकने दूंगा। इन्होंने विकास किया, देश में रेलवे बेच दिया, बैंक बेच दिया, एल आई सी बेच दिया, बी एस एन एल बेच दिया, कोयले की खदान बेच दिया।
Uttarakhand कांग्रेस के अल्पसंख्यक प्रदेश अध्यक्ष ताहिर अली ने काशीपुर सहित जिला उधम सिंह नगर दौरे के दौरान प्रदेश की धामी सरकार पर जोरदार हमला बोलते हुए कहा कि दो हज़ार बाईस में बीजेपी सरकार चारों खाने चित हो जाएगी, क्योंकि सूबे की जनता केंद्र की मोदी सरकार और Uttarakhand की बीजेपी सरकार से आज बुरी तरह से त्रस्त हो चुकी है। ताहिर अली ने कहा कि देश में बेतहाशा बढ़ती महंगाई के साथ ही गैस और पेट्रोल के दामों में लगातार वृद्धि हो रही है, जिससे आम इंसान की कमर टूट चुकी है और जल्द इसके नतीजे आने वाले चुनावों में बीजेपी सरकार को भुगतने ही होंगे।
देखिए, मैं उधम सिंह नगर में आता रहता हूँ और मैं आज का जो मेरा आने का मकसद है, आज मैं एक संदेश लेकर आया हूँ। मैं अपने जो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं जनाब इमरान प्रतापगढ़ी साहब, वो चौदह नवंबर दो हज़ार इक्कीस को देहरादून आ रहे हैं और परिवर्तन जनसभा को संबोधित करेंगे। मैं उस सिलसिले में जसपुर, काशीपुर, रुद्रपुर और उधम सिंह नगर के मैं हर क्षेत्र में जाऊंगा।
उसमें हमारे जो पदाधिकारी हैं, अल्पसंख्यक के, माइनॉरिटी और मेन के जितने भी हमारे पदाधिकारी हैं, सब शिरकत करेंगे उसमें।
अलीगढ़ में पुरानी पेंशन सहित अपनी अन्य मांगों को लेकर अलीगढ़ के कलेक्ट्रेट पर कर्मचारी, शिक्षक, अधिकारी और पेंशनर अधिकारी मंच के बैनर तले कर्मचारियों ने धरना प्रदर्शन दिया। इस संगठन में सौ से ज्यादा मान्यता प्राप्त संगठन के राज्य कर्मचारी और शिक्षक धरना प्रदर्शन में शामिल रहे। वहीं इस प्रदर्शन के दौरान कर्मचारियों ने अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन किया। कर्मचारियों और उनके नेताओं का कहना था कि पूरे प्रदेश में कर्मचारियों की ओर से अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि हमारी सरकार से पुरानी पेंशन बहाली सहित अन्य ग्यारह सूत्रीय मांग हैं जिसको लेकर हम प्रदर्शन कर रहे हैं और अगर हमारी मांगें पूरी नहीं होती हैं तो तीस नवंबर को लखनऊ में पूरे प्रदेश के कर्मचारी एक कार्यक्रम के जरिए प्रदर्शन करेंगे।
ये ये कर्मचारी, शिक्षक, अधिकारी, पेंशनर अधिकार मंच है। इसमें बहुत सारे लगभग सौ संगठन सम्मिलित हैं, जिसके अध्यक्ष हमारे उत्तर प्रदेशी प्राथमिक शिक्षक संघ के पूरे प्रदेश के डॉक्टर दिनेश चंद्र शर्मा जी हैं और अन्य संघों के इसमें महामंत्री हैं। इसमें सारे अधिकारी संघ भी हैं, पेंशनर्स भी हैं, कर्मचारी भी हैं और शिक्षक भी हैं।
देखिए, मेरे तो जस्ट अभी अभी संज्ञान में ये आया है, या एक मिनट पहले ही मेरे व्हाट्सएप पे आया है ये वीडियो, और इसकी मैं जांच कराऊंगा और अगर दोषी पाया जाएगा तो कड़ी से कड़ी कार्रवाई होगी।
प्राथमिक तौर पर क्या लग रहा है आपको, कौन है
प्राथमिक तौर पे लेखपाल तो दिखाई दे रहा है, उसमें राजेश गुप्ता ही है।
कौन है?
uttar pradesh सरकार लगातार बड़े बड़े दावे कर रोजगार की उपलब्धियां गिनाती है, तो वहीं विद्युत विभाग में कार्य कर रहे नौ सौ नब्बे मीटर रीडर संविदा कर्मी अब बेरोजगार हो चुके हैं। गोंडा के हर विद्युत केंद्र पर तैनात meter reader C S P L company के माध्यम से मीटर रीडिंग का काम कर रहे थे, लेकिन अब नई कंपनी टी डी एस के आने के बाद बिना कोई लिखित आदेश के मांग की जा रही है कि अगर प्रत्येक meter reader T D S company को बाईस हजार रुपये नहीं देगा तो उनकी नियुक्ति नहीं की जाएगी। जिसके बाद अब मीटर रीडर परेशान होकर अपने उच्च अधिकारियों सहित जिलाधिकारियों को ज्ञापन देने को मजबूर हो गए हैं।
इसमें नई कंपनी आई है टी डी एस, उसके द्वारा सभी मीटर रीडरों के द्वारा जो तीन से चार साल पुराने हैं उनसे बाईस हज़ार रुपया मांगा जा रहा है। बाईस हज़ार रुपये ना देने की स्थिति में उनसे कहा जा रहा है कि आपको किसी ने बुलाया नहीं है काम करने के लिए, यदि बाईस हज़ार नहीं है तो आप काम नहीं कर सकते हैं। ये टी डी एस कंपनी के द्वारा उनके कर्मचारियों द्वारा मांगा जा रहा है। जबकि कल एम डी सर से बात हुई तो एम डी सर कह रहे हैं कि ऐसा कोई मांग कंपनी के टेंडर में नहीं है कि उनसे सिक्योरिटी मनी ली जाए लड़कों से। और कल एक लेटर हम लोगों ने चीफ साहब को गोंडा में दिया है, अभी उस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई है। आज हम जिला अधिकारी से को देने आए थे अपने समस्याओं के बारे में, लेकिन जिला अधिकारी साहब ने साफ मना कर दिया है कि हमारे कार्यक्षेत्र में नहीं आ रहा है।
अभी तक मैं कार्यरत था इस कंपनी में सी एस पी एल में, और नेक्स्ट नवंबर नवंबर से क्या नाम है ये टी डी एस कंपनी आ रही है। इसके इसके थ्रू पहले पैसा मांगा जा रहा था कि तीस तीस हज़ार रुपये टेली कॉलर लोग हम लोगों के पास कॉल कर रहे थे, बोल रहे थे कि तीस तीस हज़ार रुपये लगेगा। तो राजवीर सिंह जो है इन लोगों को अरेस्ट करवाए और उसके अंदर इनको जेल भी भेजा गया, इनका इनको फिर मैनेज कर लिया गया।
सर, हम लोग मीटर रीडर के पद पर कार्यरत थे। हमारे जितने मीटर रीडर भाई हैं सब मीटर रीडर पर कम से कम तीन से चार साल तीन चार साल से लगातार कार्य कर रहे हैं। एक कंपनी जो पुरानी कंपनी थी सी एस पी एल, उसमें हम लोग कार्यरत थे, जिसकी हमारी I D, सभी लोगों की I D login थी हर महीने। इस महीने हम लोगों की I D नहीं लॉगिन है।
बुलंदशहर के कचहरी परिसर में दो पक्षों में जमकर मारपीट हो गई। आपको बता दें कि पति पत्नी के विवाद में सड़क पर जमकर दोनों के बीच हाथापाई हुई, जिसमें पीड़िता ने अधिवक्ता के चैम्बर में घुसकर अपनी जान बचाई। बताया जा रहा है कि पति पत्नी के समझौता के लिए महिला सेल में दोनों पक्ष पहुंचे थे। वहीं दोनों के बीच गहमागहमी के बाद ये विवाद बढ़ गया और दोनों में मारपीट शुरू हो गई। कासगंज में पुलिस अधीक्षक प्रमोद रोहन बोत्रे के निर्देश पर अवैध शराब कारोबारियों के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान के अंतर्गत क्षेत्र के ग्राम नगला हीरा के जंगल में इंस्पेक्टर जी पी सिंह को मुखबिर ने सूचना दी थी कि हीरा नगला के जंगल स्थित ट्यूबवेल पर एक व्यक्ति अवैध बंदूक लेकर शराब के साथ बैठा है। वहीं इसकी जानकारी मिलने के बाद इंस्पेक्टर के निर्देश पर उप निरीक्षक पुलिस बल के साथ मौके पर पहुंचे और युवक को गिरफ्तार कर लिया गया है। तो कासगंज का ये पूरा मामला है जहां पर पुलिस ने शराब के साथ एक युवक को गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें लगातार शराब कारोबारियों के विरुद्ध ये अभियान चलाया जा रहा है, जिसमें पुलिस के हाथ ये बड़ी सफलता लगी है। पुलिस ने शराब के साथ युवक को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस को मुखबिर द्वारा सूचना मिली थी, जिसके आधार पर पुलिस मौके पर पहुंची और ऐसे में युवक को अवैध शराब के साथ गिरफ्तार कर लिया गया है।
चलिए आगे बढ़ते हुए रुख करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर का जो गाजियाबाद से सामने आ रही है। गाजियाबाद में एक बार फिर से डेंगू का कहर बढ़ गया है और ऐसे में गाजियाबाद में डेंगू का कहर लगातार जारी है। बीते कई महीनों से की बात करें तो डेंगू और वायरल फीवर से कई लोगों की जान जा चुकी है। डेंगू से के बाईस नए मरीज सामने आए हैं और जबकि डेंगू के कुल एक सौ चार मरीज अस्पतालों में भर्ती हैं। तो गाजियाबाद से इस वक्त की बड़ी खबर बता रहे हैं, अक्टूबर में पाँच सौ से ज्यादा गाजियाबाद में डेंगू के मरीज मिल चुके हैं, जहां पर लगातार एक बार फिर डेंगू का कहर जारी है। आपको बता दें लगातार गाजियाबाद में डेंगू और वायरल फीवर की वजह से भारी संख्या में मामलों में वृद्धि हो रही है और आपको बता दें अब तक कुल एक सौ चार मरीज अस्पतालों में भर्ती हैं और पाँच सौ से ज्यादा सिर्फ अक्टूबर के महीने में डेंगू के मामले गाजियाबाद में मिल चुके हैं। और सिर्फ गाजियाबाद ही नहीं, यू पी के कई जिलों में लगातार डेंगू और वायरल फीवर का कहर अभी भी जारी है। कई जगहों पर हालात और ज्यादा खराब है, लेकिन अगर गाजियाबाद की बात करें तो डेंगू के बाईस नए मरीज मिले हैं, जब अब कुल मिलाकर एक सौ चार मरीज अस्पतालों में भर्ती हैं। पूरे गाजियाबाद की बात करें तो सिर्फ अक्टूबर महीने में पाँच सौ से ज्यादा मरीज डेंगू के गाजियाबाद में मिल चुके हैं। चलिए ज्यादा जानकारी के साथ गाजियाबाद से हमारे संवाददाता जितेंद्र गौतम हमारे साथ जुड़ चुके हैं। जितेंद्र, लगातार गाजियाबाद में डेंगू का कहर देखने को मिल रहा है, क्या कुछ अपडेट है और कैसे अभी हालात हैं?
जी बिल्कुल, देखिए अगर डेंगू की बात की जाए, जो प्राइवेट अस्पताल हैं उसमें भी काफी मरीज पहुंच रहे हैं और इसके अलावा अगर गाजियाबाद के देहाती क्षेत्रों की बात की जाए तो जो वहां पर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र होते हैं वहां पर डेंगू के मरीजों को लिया नहीं जा रहा है।
जी
उनको गाजियाबाद के जो मेन सरकारी अस्पताल है जैसे एम एम जी अस्पताल है वहां पर भेजा जा रहा है, क्योंकि उनकी हालत लगातार खराब होती जा रही है। इसके अलावा अगर बात की जाए उपचार की, उपचार में कुछ ऐसे भी केसेस देखे गए हैं जिनकी लगातार प्लेटें गिर रही हैं और उनको लगातार उनका इलाज किया जा रहा है, लेकिन फिर भी पंद्रह दिन तक सुधार नहीं हो पा रहा है।
बिल्कुल जितेंद्र, जब इतनी भारी संख्या में लगातार डेंगू के मामले सामने आ रहे हैं गाजियाबाद में, फिर स्वास्थ्य विभाग की लापरवाही आखिर नजर कहां रही है?
जी देखिए, अगर स्वास्थ्य विभाग की लापरवाही की बात की जाए तो जब ये सीजन शुरू हुआ तभी स्वास्थ्य विभाग को समय रहते इन पर ध्यान देना था, लेकिन उन्होंने ध्यान दिया नहीं, जिसके चलते लगातार एक के बाद एक केसेस बढ़ते चले गए। जिस तरह से मलेरिया को लेकर एक जागरूकता अभियान चलाया जाता है, इस तरह से डेंगू को लेकर चलाया जाता है, लेकिन ये जो अभियान है कहीं ना कहीं सिर्फ कागजों पर तो चलाया गया, लेकिन जो मेन उनको गली मोहल्लों में निकलकर चलना था, लोगों को जागरूक करना था, अवेयरनेस फैलानी थी, वो चीज एक सही तरीके से नहीं की गई, जिसके चलते बढ़ता चला गया।
चलिए ठीक है जितेंद्र, आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए। तो गाजियाबाद में डेंगू का कहर लगातार बढ़ता जा रहा है और डेंगू के बाईस नए मरीज मिले हैं, जिसके बाद अब कुल मिलाकर अक्टूबर महीने की बात करें तो डेंगू के अब तक पाँच सौ से ज्यादा सिर्फ अक्टूबर महीने में मामले सामने आ चुके हैं। और इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News World India.